Hello friends, Love Another Drugs, ये 2010 की romantic movie आज मैं आपको explain करने वाला हूँ इस movie में हमारा main character Jamie जो लोग पर बिलिव नहीं करता जब एक लड़की से हो मिलता है, उसका नाम होता है Maggie, उसके प्यार में पढ़ जाता है movie की storyline आपने बहुत बार सुने होगी पर इसका education बहुत ही अलग है तो चलिए इस beautiful movie को explain करना start करते है movie start होती है और हमारा main character Jamie हम देखते है Jamie एक music store में काम करता है अगर हम Jamie के character के बारे में बात करें तो Jamie एक playboy drive character होता है किसी भी लड़की से बहुत या अच्छी तरीकिसे बात कर सकता है और उसके साथ सिर्फ इसे सोना ही होता है इसके बात करने की डेगनिक यह इस selling में भी use करता है और बहुत सारी चीज़े sell कर देता है यह जिस store में काम करता है तो उस store owner के एक girlfriend होती है जिसे बात करने लग जाता है Jamie और यह एक दूसरे से बात करने लग जाते है और इन दोनों में instant attraction हो जाता है यह directly store के पीछे जाकर एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है यह लड़की डर रही होती है क्योंकि उसका boyfriend यही है तब इसका mobile on हो जाता है और इसके boyfriend कोई call लग जाता है store owner यानि की boyfriend यह सब सुनता है बहुत ही गुसा हो जाता है जैमी को मारता है और फिर उसे भगा देता है जैमी को अब कुछ भी job नहीं है आज रात उसके family dinner होने वाला है जैमी की family हम देखते है तो उसके एक sister उसका एक brother और उसके parents होते है इसका चोटा boy एक millionaire है उसका luck अच्छा था तो इसका idea चल गया और ही millionaire बन गया इसकी sister भी doctor है पर जैमी ने ही कुछ अच्छा अपने life के साथ नहीं किया है इनके family एक typical dysfunctional family होती है जिनके एक दूसरे से बनती नहीं dinner table पर जब यह होते है तो जैमी को उसके job के बारे में उस सब पुछते है जैमी के ब्रदर को पता होता है कि जैमी का job चला गया और इसका reason भी उससे पता होता है तो इसकी वज़े से वो हसने लग जाता है सब जैमी के लिए वरी करते है कि आप वो क्या करेगा जैमी का ब्रदर कहता है कि वो drug representative बन सकता है जैमी के ब्रदर का नाम होता है जोश तो जोश अपने connections यूद्स करकर जैमी को job दिलवा देता है एक फाइजर नाम की company में जैमी को इंटरनेशिप लग जाती है यहाँ आपर selling कैसी करनी है यह सब उसे सिखाया जाता है जैमी intelligent होता है तो जल्दी जल्दी सब सीख जाता है वह उसे सिखाने वाली उसकी boss होती है इसके साथ भी वो intimate हो जाता है जैमी जब उसके boss के साथ बेट भर होता है तो कुछ सोच रहा होता है उसकी boss पुछती है तुम सोच क्या रहे हो जेमी कहता है यहां पैसो के बार में सोच रहों यानि कि जेमी कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखना चाहता यह बहुत ही practical character हम यहां देखते है अब जेमी की internship खतम हो जाती है और उसके boss यानि कि Bruce के लिए काम करने वाला होता है यह दोनों अलग अलग जगा जाकर doctor को sample देने वाले होते है उसका boss उसे guardian समझाता है कि तुम्हारा जो quota है यही सिर्फ important है तुम्हें जल से जल तुम्हारा quota complete करना है यहीं कि तुम्हें promotion मिल सके उसके boss उसे बहुत सारे instruction देता है जैमी को doctor के पीछे hospital में जाना allowed नहीं है तो जब doctor parking lot में ही होते हैं तो यह उनके पीछे पीछे इसे भागना पड़ता है एकसिन में हम देखते हैं कि जैमी और Bruce अपने office में होते हैं यहाँ पर बहुत ही beautiful लड़की उसे दिखती है जैमी उस लड़की को एक अलगी नाम से पुकारता है इसका नाम उसे पता नहीं होता तो उसका boss पुछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया जैमी कहता है कि अगर मैं उसे अलग नाम से पुकारूँगा तो मुझे में interested हो जाएगी वो जब मुझे बात करेगी तो मैं कहूंगा कि मेरी ex-girlfriend का नाम वो था मैं heart हूँ इसलिए मुझे वो attracted हो सकती है लड़कीों को पाने के लिए जैमी की अलग अलग tricks होती है इसका boss भी ये सुनकर impressed होता है इसके बाद जैमी और Bruce एक doctor के पास आते है ये doctor उन्हें मिलना बहुत important है अगर इनकी company की कोली ये doctor लिखने लग गया तो सब doctor ये ही लिखेंगे इन्हें बहुत सारा फायदा इससे हो सकता है और के quota भी चल्दी से खतम हो सकते है तो इसी वज़े से इनके लिए बहुत important होता है जब ये doctor का wait करते है तो doctor इन्हें ignore कर देते है जेमी अपने boss से पुछता है कि इतना important क्यों है इसका boss कहता है कि अगर हमने सही से quota complete कर दिया तो हम Chicago जाएंगे actual पेसे Chicago में हैं हमें मिलने वाले है जेमी भी competitive होता है तो इस काम के लिए वो लग जाता है जेमी फिर receptionist के पास जाता है वो appointment की date पूछता है ये चार विक पात होती है जेमी कहता है कि तुम मुझे resist नहीं कर पाऊगी जब तक तुम हा नहीं कह देती तब तक मैं यही रुखूँगा ये पुछती कि तुम बोल कह रहे हो जेमी कहता है कि मुझे सैंपल छोड़ कर जाने है पर उस जगा छोड़ने है जहाँ पर डॉक्टर देख सके जेमी औरतों के साथ अच्छे से बात कर सकता है और persistent होता है तो रिसेप्शनिस भी मान जाती है इस हॉस्पिटल में और एक लड़की काम करती है जिसका नाम होता है सिंडी सिंडी भी जेमी से इंप्रेस्ट हो जाती है जेमी जब अपने मेडिसिन रखने के लिए जाता है तो उसके competition के सैंपल सब कुछ अपने बैंक में रख देता है भार जाकर ये dustbin में fake आता है जेमी अपने office में उस लड़की से मिलता है जिसको अलग नाम से पुकारता था ये लड़की उसे कहती है कि ये trick मुझे पर नहीं चलने वाली ये बहुत ही intelligent होती है ये कहती है कि मैं किसी भी salesman को date नहीं करने वाली मैं इस profession में हूँ क्योंकि मुझे doctor को date करना है जेमी भी इससे impressed होता है जेमी और उसका boss जहाँ पर doctor जिस बार पे आते हैं उसे बार में पहुच जाते है यहाँ पर और एक character हमें दिखता है जिसका नाम होता है Dre जेमी का boss जेमी को कहता है कि जो Dre है ये हमारी competition है यह हमारी country में top 10 salesman में से एक है रेने हर doctor को convince कर लिया आता है कि उसके ही company का drug उन्हें देना है जेमी के boss का quota सिर्फ Dre की वज़े से ही नहीं हो रहा जेमी फिर रेंक्स दिन डाक्टर के पास जाता है वो उसे thousand dollars दे देता है डॉक्टर पुछते है क्या तुम मुझे bribe करना चाहते हो जेमी केता है कि मेरी company सिर्फ experiment कर रही है इसी वज़े से हम सब doctors को thousand dollars दे रहे है डॉक्टर legally कुछ trouble में ना है इसलिए कुछ भी story बना देता है डॉक्टर भी बहुत लालची होता है और अब जेमी की बात सुनने के लिए वो ready हो जाता है जेमी भी as a intern डॉक्टर के पीची पीची भागता है अब डॉक्टर जिस patient को देखने के लिए जाते है उसका नाम होता है Maggie Maggie को Parkinson's होता है Parkinson's याने कि nerves का एक disease होता है जिसमें nerves काम ने करते हैं उसके बाद movement भी करना बहुत ही मुश्किल हो सकता है Maggie young है और young लोगों में नहीं होता पर फिर भी उसको a disease है जेमी जब Maggie को देखता है तो instantly उसे वो पसन आजाती है Maggie को और एक problem होती है उसे लगता है कि उसके breast पर कुछ problem है तो डॉक्टर को दिखाती है डॉक्टर कहते है कि spider bite है जेमी यह सब देखकर मजे ले रहा होता है जब एक cancellation खतम हो जाता है और जेमी बाहर आता है तो Maggie उसके पास आती है और उसे bag मारती है Maggie कहती है कि तुम sales representative हो तुम क्यों वहाँ थे उसे वो sorry कहने के लिए कहती है Maggie उसकी विमारी के वज़े से बहुत सारे doctors को मिलती है और generally doctors rude होते है तो इन पर वो चीड़ गही होती है इस बार medical community से कोई तु से sorry बोले यह उसके expectation होती है और जेमी भी sorry बोल देता है जेमी फिर उसका नाम पुछता है Maggie कहती है strong eye contact, body language इससे तुम अच्छे salesman हो ही उस पर अभी भी चीड़ी होई होती है और वहाँ से चली जाती है जाते जाते जेमी का एक photo भी लेकर जाती है जेमी को Maggie की बारे में कुछ भी पता नहीं है hospital में काम करने वाली Cindy जेमी से attracted है तो जेमी उसे call करता है जेमी जब घर पर आता है तो उसका brother वहाँ आया हुआ होता है उसकी girlfriend ने उसे बाहर निकाल दिया है जिसका brother एक pawn addict बन चुका है तो इसी वज़े से उसकी girlfriend ने उसे बाहर निकाल दिया इसी emotional support की ज़रूरत है तो जेमी के पास ही आप रहने वाला है मैगी पुछती है कि तुम्हें ये number कैसे मिला पर वो figure out कर लेती है कि receptionist से उसे ये number मिल गया होगा जेमी उसे बोलता है कि ब्लीज मेरे साथ एक coffee पर जलो मैगी उसके लिए मना कर रही होती है पर जेमी बहुत ही insisting होता है मैगी को पता है कि जब तक वो हा नहीं बोलेगी तब तक ये पूछता है रहेगा इसी वाज़े से अब वो मान जाती है इसके बाद हमें इन दोनों की डायक लिए date दिखाए गई है मैगी जिस cafe में काम करती है यही पर वो जेमी को बुलाती है यह तोनों बैठते है और जेमी कहता है कि तुम्हेरे eyes बहुत ही beautiful है मैगी तुरंद पहचन जाती है कि इसकी ए trick है मैगी उससे पुछती है कि क्या हर लड़की पर यह चल जाता है जेमी कहता है कि सच मुछ में सच मुछ में वो बहुत ही beautiful है मैगी इस conversation से poor हो जाती है वो कहती है कि हम इधर उधर की बाते करेंगे एक दूसरे को like कर रहे है यह सब return करेंगे और उसके बाद एक दूसरे के साथ intimate हो जाएंगे तो क्योंना हम time बजाते है डायेकली मेरे apartment पर चलते है इस तरीके से पार बार वो मिलने लग जाते है एक बार ऐसे ही जैमी के घर बर मैगी आ जाती है और सब कबड़े निकाल देती है पर उससे पता ही नहीं होता कि जैमी का brother यहाँ है यह बहुत ही awkward और funny scene हम यहाँ देखते है जब मैगी और जैमी एक दूसरे के साथ intimate हो जाते है तो अपने childhood के बारे में जैमी बात करने लग जाता है जैमी की बातों से में पता जलता है कि वो बहुत ही intelligent था उसे biology बहुत ही पसंद थी पर जैमी कहता है उसके father को जैमी को बहुत ही successful देखना था पर जैमी होने नहीं दे सकता था मैगी इस story पर भी believe नहीं करती वो कहती है क्या लड़कियों को यह story पसन आती है क्या तुम इसी तरीके से लड़कियों की सिंपती लेते हो इसके बाद जैमी serious हो जाता है वो मैगी से बोचता है तुम्हारा boyfriend क्यों नहीं है मैगी भी serious हो जाती है वो कहती है जैसा चल रहा है वैसे तुम चलने दो मुझे कोई भी relationship नहीं चाहिए इसके बाद next scene में हम देखते है कि जैमी के पास ट्रे जाता है यह वही salesman है जो उसके competition है यह जोर से इसके pet में गुसा मारता है हमें पता है कि जैमी उसके competition के सब medicine dustbin में डाल देता था यह बाद ट्रे को पता चली है और ट्रे उसे बहुत मारता है ट्रे को मैगी और जैमी के बारे में पता है तुसे वो सला देखर जाता है कि मैगी से तुम दूर भागो वो सही लड़की नहीं है जो medicine जैमी डस्विन में फेकता था वो anti-depression थी यह medicine एक भीकारी लेने लग गया था और इसके बाद अब वो job interview पर जाने वाला है इसके बाद हमें दिखता है कि जैमी मैगी के लिए food लेकर आता है मैगी surprise होती है यह तुनों खाना अगरा खाते है जैमी उससे बात कर रहा हता है मैं के उससे पुछती है कि तुम यह सब क्यों कर रहे हो मैंने तुमें बताया है कि हमें कोई भी relationship ने चाहिए मैंने एक बार relationship में रहने का try किया था और वो success नहीं हो पाया मैं एको लगता है कि उसकी condition की वज़े से बहुत सारी चीज़े आप करने ही पाएगी इसी वज़े से कोई भी उसके साथ सही से रहने ही पाएगा और वो किसी को भी deserve नहीं करती उसकी last relationship यानि की try के साथ जब वो थी तो यही एक problem आया था उनमें बहुत बड़ी fight हो चुकी थी उसी वज़े से break up भी हो गया यह सब चीज़े वो जेमी को बताती है इसके बाद यह दोनों intimate होने की कोशिश करते है पर जेमी आज कोच कर नहीं पाता वो actual में मैगी को like करने लग गया है और उनकी जो relationship है सिर्फ physical है उसे अब नहीं चाहिए मैगी भी उसे समझ लेती है और मैगी कहती ही कि हम अब बात कर सकते है यह फिर सुबे से लेकर शाम तक बहुत सारी बाते करते है बातों बातों मैगी कहती है यह तुमारी company वाइगरा इंट्रियूस कराने वाली है यह आदमियों को performance increase करने का एक ड्रग है यह बहुत सारी बाते करते है और फिर से intimate हो जाते है जेमी जब जाहरा होता है तो मैगी फिर से उसे कहती है मुझे कोई भी relationship नहीं चाहिए हमने जो बाते की है यह last वार हम करेंगे अब next year में हम देखते है जेमी जब अपने boss के पास होता है तो अपने boss को कहता है जो new drug हमारी company launch करने वाली है वो मुझे चाहिए जेमी बोलता है कि वो drug sell करने के लिए मैं ही best हो मुझसे ज़्यादा fast कोई भी sell नहीं कर पाएगा उसका boss भी यह देने के लिए उसे मान जाता है इसके बाद जेमी और उसका boss बार में आते है इस बार में डॉक्टर और ट्रे भी होता है जेमी डॉक्टर के पास चाता है वो उसे बात करने लग जाता है डॉक्टर को पता चलता है कि जेमी और मैगी में relationship है डॉक्टर को मैगी के लिए बहुत बुरा लगता है जैमी कहता है कि इसमें बुरा लगने जैसा क्या है वो अच्छे से मेडिसिन में गर लेकी तो सही से वो जी सकती है यहाँ पर ट्रे कहता है कि तुम्हें इसा लगता है पर यह सब पॉसिबल नहीं है Jamie और Trey इन दोने में fight अभी होने वाली है पर Trey वहां से निकल जाता है यहाँ पर चो डॉक्टर है एक धरकी डॉक्टर होता है डॉक्टर को girlfriend दिलवाने के लिए Jamie ने अगर help की तो डॉक्टर भी उसके medicine लिखने वाला होता है जेमी इस पर एक्सपर्ट है तो डॉक्टर को हेल्फ कर देता है रात में जेमी फिर से Maggie को कॉल करता है उसे वो बात करना चाता है Maggie बुच्छती है, क्यों तुमने मुझे कॉल किया है polarization Jamie कहता है कि तुम्हारी आवाज मुझे बहुत पसंद है मैगी को यह नहीं चाहिए तो फोन रख देती है जेमी का ब्रदर यह सब सुन रहा होता है वो कहता है क्यों तुम्हें मना कर रही है इसी वज़े से तुम उसके साथ रिलेशन्शिप चाहते हो जेमी नेक्स दिन मैगी के पास जाता है वो कुछ ओर लोगों को अलग होस्पिटल में लेकर जा रही होती है वो दो दिनों के लिए से बाहर रहेगी और रात में भी लेट आएगी मैगी उससे कुछे बात नहीं करना चाहती है जेमी फिर दो दिनों बाद रात में आता है और रात में अपनी गाड़े में ही रूखता है वो continuously मैगी का वेट करता है सुभा हो जाती है तब मैगी आती है मैगी realize करती है कि रात बर यही था मैगी कहती है कि हम अगर relationship में जाएंगे तो हम अपने friends को एक दुसरे से नहीं अब जेमी को न्यू मेडिसीन का अकाउंट भी मिल चुका है, तो बहुत ही खोश होता है, बहुत अच्छे से से सेल करता है, और टॉप सेल्समैन ये भी बन जाता है, जेमी और मैगी की रिलेशनशिप भी बहुत ही ब्यूटिफुल चल रहे होती है, बेडरूम में भी एक द कि मेरी मदर के सामने मुझे सिर्फ अच्छा साउंड करना था, इसलिए मैं कर रहा था, मैगी पूछती है कि और क्या तुमने जुट बोला है, मैगी जेमी को फिकर आउट कर लेती है, वो कहीती है कि तुम कॉंफिडन्ट हो, तुम अपने गोल के लिए बहुत सारे काम करत तुम स्मार्ट हो, तुम इंटेलिजन्ट हो, पर फिभी तुमें लगता है कि तुम ये सब डिजर्व नहीं करते, तुम कितने अच्छे हो कि तुम्हे खुद को नहीं पता है, वो जेमी को कॉंफिडन्स दिलाती है कि वो अच्छा आत्मी है, एक दिन जेमी पार्टी में जाता है, यहां बहुत सारे ड़किया होती है, पर यहां वो रिलाइस करता है कि वो एक्चुन में मैगी से प्यार करने लग गया है, वो रात में मैगी के पास आता है, उसे किस करता है, उसे वो बात करना चाता है, पर वो करने पाता, उसे सास लेने में तकलिवा जाती है, म रथराने लगते हैं वो सही से कुछ काम करनी पाती एक दिन उसके मेडिसीन सब खतम हो जाते हैं यह बहुत ही डिप्रेस मेहसुस करती है रात में जब जेमी घर पर आता है तो मैगी कहती है मेरे साथ तुम क्यों रहना चाहते हो क्या तुम्हें नॉर्मल गल्फेंड नहीं च चला गया होता है पर फिर भी आवाज सुनकर अंदर आ जाता है मेगी को हग करता है क्योंकि उसे सारी की जरुरत होती है मेगी की कंडिशन ठीक हो सके इसलिए अच्छा से ड्रग्स वगरा अवलेबल नहीं है पर जेमी इसके लिए पूरे एफर्ट अप डालने वाला है जे विमारी के वारे में खुल कर बात कर रहे होते है ये भी उसकी तरह ही है और बहुत सारी चीज़े अपनी लाइफ के साथ कर रहे है ये देखकर उसे मोटिवेशन मिलती है उसे जो लगता था कि वो अकेली है अब उसे नहीं लग रहा वो भी अच्छे से लाइफ जी सकती है इसके लिए वो hopeful है जेमी को भी text message करकर वो यहाँ बुला लेती है जब मिटिंग खत्म हो जाती है तो जेमी एक आदमी से बात करता है इस आदमी की wife भी इसी disease से जूंज रही है जेमी इस आदमी को उसकी wife के बारें बोचता है बोचता है कि तुम दोनों की relationship केसी है जेमी बोलता है कि क्या तुमारे wife को भी है जेमी कहता है कि मेरी girlfriend को है जेमी को सला देता है कि इस relationship को तुम end कर दो यह बिमारी बहुत ही घटिया है तुम किसी भी लड़की से प्यार करते हो तो उसकी कुछ qualities के लिए करते हो पर यह सब quality उस लड़की से यह चीन लेती है यह आदमी कहता है कि मैं मेरी wife से पैर करता हो पर फिर से दुबारा में यह सब नहीं करना चाहूंगा जेमी यह सब सुनकर डर जाता है अब यह ठान लेता है कि कुछ भी करेगा पर मैगी को cure करके रहेगा मैगी के लिए वो research करता है अलग-अलग hospitals देखता है बहुत सारी test मैगी और वो जाकर करवा करा दे जेमी अपने job में बहुत ही आगे चला गया था पर वो अपने job में भी अब जरा बीचे आ रहा है मैगी भी अलग-अलो hospital में जाने से अब चेट जाती है वो अब जेमी से बात करती है वो कहती है कि यह सब तुम क्यों कर रहे हो मेरी बिमारी के साथ भी में रह सकती हो इतना बड़ा यह issue नहीं है वो फिर realize करती है जेमी से बुछती है क्या तुम्हें लगता है कि अगर मेरी बिमारी ठीक होगी तभी तुम उससे प्यार कर सकते हो जेमी कुछ बोलता नहीं यह समझ जाती है कि यही reason था जेमी से अब वो break up कर लेती है जेमी फिर से अपने career में track में आ जाता है सब targets वगिरा वो जल्दी जल्दी complete करता है तो उसे promotion भी मिल जाता है अब वो नई जगा promotion के लिए जाने वाला है इसके बाद जेमी अपने boss के साथ एक restaurant में celebrate करने के लिए आता है यहाँ पर उसे फिर से Maggie मिलती है Maggie एक दूसरे आदमी के साथ होती है जेमी उसे बात करना जाता है पर Maggie वहाँ से निकल जाती है फिर जेम्स अपने जब boss से बात करता है तो सिब जेम्स को promotion मिला होता है उसके boss को promotion नहीं मिलता जेमी को यह system बहुत ही गलत लगता है अब जेमी प्रमोशन के लिए नई city में जाने वाला है तो सब packing उगरा कर रहा होता है हमने देखा है कि जेमी और Maggie एक दूसरे को tape करते थे तो यह tapes उसे मिल जाती है एक वीडियो चलाता है जिसमें Maggie बहुत ही खुश होती है जेमी जब पूछता है तो यह कहती है कि यह जो moment है यह मेरे लिए बहुत ही beautiful है एसा एक moment हो या हजार पर अभी जो चल रहा है यही मेरे लिए बहुत ही important है जेमी अब realize करता है कुछ भी चीसे matter नहीं करती Maggie के साथ जो भी पल वो गुजार सके वो उसे गुजारने है यह moment उसका important है वो future की नहीं सोच सकता जेमी जल्दी से Maggie के पास जाता है Maggie एक बस में आगे चली जाती है तो बस का पीछा करता है और बस को रोक लेता है Maggie पुछती है क्या इस सब करकर तुम मुझे इंप्रेस करना चाहते हो जेमी कहता है कि प्लीज मेरे बात सुन लो जेमी कहता है कि मैं घटी आदमी हूँ मैंने मेरी पूरी लाइफ में किसी भी केर नहीं की है जब तुम मेरी लाइफ में आई तो तुमने मुझे सब कुछ चीज़े सिखाई है मैं जो समझता था वो मैं गलत समझता था तुमने मुझे सही आदमी बनाया है सब लग मुझे जैसे देखते थे वैसे तुमने मुझे कभी भी नहीं देखा तुमने मुझे अपने आप पर बिलीव करना सिखाया है जैमी कहता है यह मुझे तुम्हारी जरूरत है और तुम्हें भी मेरी है यह सब सुन कर मैगी भी रोने लग जाती है मैगे कहती है कि मुझे तुम्हारी ज़ादा ज़रूरत पड़ेगी ये फैर नहीं है जेमी कहता है मुझे इससे कुछ भी भरक नहीं पड़ता हम जो भी करेंगे वो एक साथ करेंगे किसी alternate universe में हम perfect couple हो सकते है पर हम इस moment में जो है यही मुझे चाहिए मुझे इसमें कोई भी changes नहीं चाहिए हम दोनों की ही जोड़ी best है इसके बाद ये एक दूसरे को accept कर लेते है मुवी के last में जेमी हमसे कहता है कि लाइफ में हम जो चीज़े एकस्पेट करते है वो कभी कभी हमें नहीं मिलती पर जो हम expect भी नहीं कर सकते है उसे जादा हमें मिल जाता है अब जेमी उसे जो प्रमोशन मिलने वाला था वो नहीं लेगा उसे हमेशा से डॉक्टर बनना था तो इसलिए अब वो डिगरी लेने वाला है जेमी हमसे कहता है कि अपनी लाइफ में आप हजारों लोगों से मिलते है पर कोई भी आपकी लाइफ में चेंजेस नहीं ला सकता पर उसके बाद किसी एग से आप मिलते है और वो आपकी पूरी लाइफ चेंज कर देता है जेमी के अंदर बहुत सारी इनसीकृरिटीज थी वो अपने आपको घटिया समझता था इसे वचे से सब गलत जीज़े को करता था पर मैगी से जब वो मिला तो मैगी ने वो सचूस में अच्छा आदमी है यह उसे रिलाइज कर गर दिया इसके बाद इसकी लाइफ सही हो गए और मैगी के साथ उसे जो प्रॉलम से उसे भी उसने सौल कर दिया और इसके बाद एक दूसरे को इन्होंने एकसेट कर लिया और हैपी एंडिंग इस मुवी की हो जाती है अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा प्लिस इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा यह बहुत सारी इस तरह की मुवीज लेकर आता रहता हो तो प्लिस चैनल को सब्स्राइब कर दिजे और बेल नोटिवेशन आइकों दबना में मत भूलिया अब फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया